फिल्म Adipurush पर बैन लगाने के लिए दाखिल की गई याचिका पर इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने आदेश बढ़ा दिया है। हाईकोर्ट के याचिका की अगली सुनवाई पर फिल्म के निर्माता भूषण कुमार, निर्देशक ओम राउत और Manoj Muntashir को तलब किया है। आदेश के मुताबिक तीनों को खुद कोर्ट में पेश होना होगा। बता दें कि हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने फिल्म के प्रोड्यूसर भूषण कुमार, ओम राउत और Manoj Muntashir को इस पर्सनल तलब किया। आदेश में कहा गया कि अगली तारीख पर तीनों को हाई कोर्ट में पेश होना होगा। इसके साथ ही हाई कोर्ट ने पांच सदस्यों की कमेटी बनाने को भी कहा है। कमेटी में दो सदस्य वाल्मीकि रामायण के ज्ञाता हों, जो ये देखे कि फिल्म में राम, सीता, हनुमान, रावण, विभीषण की पत्नी को जिस तरह दिखाया गया, क्या वो सही है। कमेटी को पंद्रह दिन में अपनी रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल करनी होगी। इससे पहले भी हाई कोर्ट में याचिका पर सुनवाई हुई थी और इस दौरान कोर्ट में कहा था कि रामायण में कितने किरदार हैं जिसकी पूजा की जाती है, उनको फिल्म में किस तरह दिखाया गया है। फिल्म 16 जून को रिलीज हुई थी, अब तक कुछ नहीं हुआ तो तीन दिन में क्या होगा। लेकिन हम फिर भी छुट्टी में इनको सुन रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि वो फिल्म से आहत हुए हैं, कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पूरी फिल्म नहीं देख पाए हैं। जो लोग भगवान राम, लक्ष्मण, सीता और हनुमान जी को मानते हैं वो फिल्म नहीं देख पाएंगे। बता दें कि 27 जून को हुई सुनवाई में हाई कोर्ट ने सेंसर बोर्ड को फटकार लगाई थी। सेंसर बोर्ड की ओर से पेश अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल से कोर्ट ने पूछा कि आपत्तिजनक दृश्यों, कपड़ों और सीन्स के बारे में क्या किया जा रहा है। अगर हम लोग इस पर भी बंद आंख कर लें, क्योंकि ये कहा जाता है कि ये धर्म के लोग बड़े ही सहिष्णु हैं, तो क्या उनका टेस्ट लिया जाएगा? क्या ये सहनशीलता की परीक्षा है? ये कोई प्रोपेगेंडा के तहत की गई याचिका नहीं है। क्या सेंसर बोर्ड की जिम्मेदारी निभाई? ये तो अच्छा है कि उस धर्म के बारे में जिसके लोगों ने कोई पब्लिक ऑर्डर का प्रॉब्लम क्रिएट नहीं किया। यहाँ तो भगवान राम, हनुमान और सीता माँ को ऐसा दिखाया गया जैसे क्या ही है। बता दें कि 26 जून को हुई सुनवाई में कोर्ट ने कहा था कि सिर्फ रामायण ही नहीं बल्कि पवित्र कुरान, गुरु ग्रंथ साहिब और सीता जैसे धार्मिक ग्रंथों को तो कम से कम बख्श दीजिए, बाकी जो करते हैं वो ही करते रहें। कोर्ट ने फिल्म के निर्माता निर्देशक के साथ दूसरे प्रतिवादी पार्टियों की कुछ कोर्ट में अनुपस्थिति पर भी कड़ा रुख भी दिखाया था। अब देखना होगा कि ये मामला आगे क्या रुख लेता है।